आज की SUCCESS STORY Bhopal से आई है। इसने मुझे परमिशन दी है कि दिया आप मेरा नाम यहाँ पे रिवील कर सकती हैं। तो अदिति नाम की लड़की है, उसने अपने Dream College को मैनिफेस्ट किया है। आफ्टर ट्वेल्थ वो उसी एक पर्टिकुलर College में एडमिशन चाहती थी, लेकिन यहाँ पे उसने मुझे College का नाम नहीं लेने की परमिशन दी है। तो ये SUCCESS STORY आज मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ कि किस तरीके से अपने कौन सी टेक्निक उसने यूज़ करी और ये स्टोरी उसने मुझे भेजी थी। देखिए, अगर आप मुझसे PERSONAL SESSION लेना चाहते हैं सो PERSONAL SESSION 299 rupees में अवेलेबल है। 40 मिनट का PERSONAL SESSION होता है, 40 मिनट का ड्यूरेशन होता है। If you want to take a PERSONAL SESSION from me, link in the description box below. अगर आपको बहुत नीड है PERSONAL SESSION की, अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहते हो अपनी मैनिफेस्टेशन के बारे में, अफर्मेशन चाहते हो, law of attraction रूटीन चाहते हो, अपनी अफर्मेशन के ब्लॉकेजेस मिटाना चाहते हो, तभी आप मुझसे PERSONAL SESSION लीजिए। नहीं तो आप वीडियो देखते देखते भी, मैं बहुत सी टेक्निक इसमें शेयर करती हूँ, आप उसके ज़रिए भी अपने मैनिफेस्टेशन पूरी कर सकते हैं। तो अदिति यहाँ पे लिखती है, hi my name is Aditi, मैं Bhopal में रहने वाली हूँ और क्लास ट्वेल्थ के रिज़ल्ट के बाद मुझे अपना एक बहुत ही सुंदर सा, मतलब मेरा Dream College है जहाँ पे मुझे पढ़ना था, मैं वो मैनिफेस्ट करना चाहती थी, बट कहीं ना कहीं मुझसे मैनिफेस्ट नहीं हो रहा था। जिसके बाद मैंने अपनी लाइफ में law law of attraction का इस्तेमाल किया और साथ ही साथ law of attraction के इस्तेमाल के बाद मैंने आस्था दी से PERSONAL SESSION ले लिया था। उसके बाद मुझे कौन सा College चाहिए है, कैसा College चाहिए है, मैंने वो सारी चीज़ें विजुअलाइज़ करनी शुरू कर दी थी, क्योंकि उसके लिए मैंने पॉजिटिव affirmations यूज़ किए और साथ ही साथ इमेजिन किया कि मैं अपने Dream College में पढ़ रही हूँ, वहाँ पे मेरे बहुत अच्छे अच्छे फ्रेंड्स बन गए हैं और मैंने उन चीज़ों को सही तरीके से इमेजिन करना शुरू कर दिया, जैसे कि मैं ऑलरेडी वहाँ पे एडमिशन मेरा हो चुका है। साथ ही साथ उन्होंने लिखा, law of attraction का एक इंपॉर्टेंट स्टेप भी मैंने यहाँ पे फॉलो किया, वो है gratitude. मैं हर रोज़ gratitude देती थी कि मैं उस College में एडमिशन मैंने ले लिया है, मैं कितना लकी फील कर रही हूँ और मैं अपनी एनर्जी को बहुत पॉजिटिव रखती थी। और साथ ही साथ मैंने अपनी पढ़ाई को और कम्युनिकेशन स्किल को बहुत अच्छे से डेवलप कर लिया था। उसके बाद जब भी मुझे नेगेटिव थॉट आते थे तो मैं उसे पॉजिटिव थॉट के साथ रिप्लेस कर देती थी, अपने आप को मोटिवेट करती थी और ख़ुद से कहती थी कि वो Dream College ज़रूर पाएगी। इसके अलावा मैंने अपने फोकस को भी मेंटेन करके रखा, डिस्ट्रैक्शन से दूर रही, अपनी स्टडी में कंसंट्रेट किया और हार्ड वर्क किया और सही तरीके से प्रिपेयर किया। एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स भी मैंने ट्वेल्थ में लेके आए। और मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ कि अदिति ने एक और चीज़ यहाँ पे मेंशन करी है कि उसने अपने सपनों को किसी के साथ शेयर नहीं किया था, वो अपने ड्रीम्स को प्रोटेक्ट करती थी और नेगेटिव थॉट से दूर रहती थी। अगर आप भी अपने सपनों को मैनिफेस्ट करना चाहते हो तो अपने गोल्स को दूसरों से शेयर करने से पहले खुद पे विश्वास करो कि आप वो चीज़ पा सकते हो। तो ये थी अदिति की SUCCESS STORY. इसमें उसने law of attraction का इस्तेमाल किया।
और अपने सपनों के College में एडमिशन पा लिया। मैंने भी law of attraction के इस्तेमाल से किया है और मुझे विश्वास है कि आप भी अपने सपनों को पा सकते हो। बस अपना फोकस बनाए रखें, पॉजिटिव थॉट रखें, gratitude मेंटेन करें और हार्ड वर्क करें। यहाँ पे हार्ड वर्क का मतलब है कि आप एक्शन लें। इन्होंने एक्शन लिया, अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी और फिर let go कर दिया। तो ये थी एक ब्यूटीफुल सी SUCCESS STORY. अगर आप मुझसे PERSONAL SESSION लेना चाहते हैं और अपनी भी SUCCESS STORY शेयर करना चाहते हैं, so link in the description box below. आप मुझे अपनी SUCCESS STORY इंस्टा में डीएम कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी है SecretAastha, या फिर आप मुझे मेल कर सकते हैं। That's it for today's video. Thank you for watching. God bless you all and keep manifesting. See you soon in my next video guys.